Good morning guys, welcome back on my YouTube channel. And आज इस वीडियो के अंदर हम लोग सबसे पहले बात करने वाले हैं tyler manion के बारे में, जो कि I F B B professional league and N P C world wide के वाइस प्रेसिडेंट हैं। तो इन्होंने दोस्तों रिसेंटली मिस्टर ओलंपिया 2024 के लिए अपने जो टॉप 8 बॉडी बिल्डर्स हैं उनके बारे में हमें बताया। दोस्तों tyler manion ने अपनी टॉप 8 की लिस्ट में रखा Derek Lunsford, Hadi Choopan, Samson Dauda, Nick Walker, Andrew Jacked, Martin Fitzwater, Hunter Labrada and Brandon Curry. वैसे दोस्तों अगर मैं tyler manion की इस टॉप 8 बॉडी बिल्डर्स वाली लिस्ट को देखने के बाद मैं अपना एक छोटा सा प्रेडिक्शन आप लोगों के साथ में शेयर करूं मिस्टर ओलंपिया में टॉप 8 बॉडी बिल्डर्स को लेके, तो सबसे पहले दोस्तों मैं फर्स्ट प्लेस पे रखूंगा Hadi Choopan, second Derek Lunsford, third Samson Dauda, fourth Andrew Jacked, next fifth होंगे दोस्तों Martin Fitzwater, six Nick Walker, seventh Brandon Curry और एट्थ हंटर लबरादा। हालांकि यहाँ पे दोस्तों शॉक्ड होने वाली एक बहुत बड़ी बात यह है कि tyler manion ने अपने इस टॉप 8 लाइनअप के अंदर रफाल ब्रांडो को जगह नहीं दी, जो कि इस साल आर्नोल्ड क्लासिक ब्राज़ील के विनर हैं। हालांकि फिलहाल दोस्तों मैं इस अपडेट के बारे में ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगा क्योंकि tyler manion से ज़्यादा हम लोग क्या ही प्रिडिक्ट कर सकते हैं। इन्होंने रफाल ब्रांडो को अपनी टॉप 8 की लिस्ट से बाहर रखा है, तो डेफिनेटली रफाल की फिजिक में कुछ कमियां होंगी। नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों hadi choopan के बारे में, जो कि रिसेंटली डेडलिफ्ट एक्सरसाइज को परफॉर्म करते हुए अपना हल्का हल्का करंट फिजिक अपडेट हमारे साथ में शेयर कर देते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों यही कहना चाहूँगा कि साइज़ बहुत अच्छा नोटिस हो रहा है इस अपडेट में, और करंटली इस बात को नहीं नकारा जा सकता कि इस बार 2024 ओलंपिया की प्रेप में hadi choopan अपने बेस्ट पर हैं और कंपटीशन से पूरे 9 वीक्स आउट होने के बाद भी इनकी फिजिक ऐसी दिख रही है कि ये सिर्फ 2 से 3 वीक्स के बाद में ही कम्पीट करेंगे अपने नेक्स्ट कंपटीशन में। बट अभी काफ़ी लंबा टाइम है इनके पास में और कंडीशनिंग ये काफ़ी अच्छी मेंटेन करके चल रहे हैं और इस एक्सट्रीम कंडीशनिंग का एक छोटा सा शॉट आप लोग इस वीडियो के अंदर भी नोटिस कर सकते हैं। वैसे इस बार hadi choopan ने अपनी बॉडी के ऊपर बहुत ही अच्छी क्वालिटी का जो गुड मसल मास है उसको एड ऑन किया है, जो कि इस बार एक अच्छी हार्ड कंडीशन के साथ में मिस्टर ओलंपिया में ऑन स्टेज काफ़ी कमाल की इनक्रेडिबल फिजिक को शो करेगा। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के अंदर हम लोग Phil Heath की साइड से आने वाली एक बहुत ही कमाल की अपडेट के बारे में बात करेंगे। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ रिसेंटली Phil Heath ने अपनी आर्म साइज़ को इंक्रीज़ करने के लिए काफ़ी कमाल की एक्सरसाइज के बारे में बताया है और ये भी बताया है कि आप उस एक्सरसाइज को कैसे काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर सकते हैं। तो एक्सरसाइज का नाम है दोस्तों इंक्लाइन डंबल कर्ल और Phil Heath ने हमें काफ़ी अच्छे से ये समझाया कि आप अगर इस एक्सरसाइज से अच्छे रिजल्ट को अचीव करना चाहते हैं बहुत ही फास्ट वे में, तो आप हमेशा ध्यान दीजिए कि आपकी जो बेंच है वो 40 डिग्री के एंगल पर हो और पूरा पोजीशन में आने के बाद जब आप एक्सरसाइज को स्टार्ट करें तो वन हैंड से एक्सरसाइज को फिनिश करने के बाद में अपने जो हैंड है उसको पूरी तरह से डाउन ना करें, बल्कि उसको वहीं ऊपर की साइड में पकड़ते हुए अपना जो दूसरे हाथ का वर्कआउट है उसको स्टार्ट करते हैं और एक बहुत अच्छा माइंड मसल कनेक्शन बनाते हुए अपनी एवरी रैप्स को बहुत ही अच्छे से इंजॉय करें। बाकी आप लोग हमें बताइए दोस्तों कि इंक्लाइन डंबल कर्ल एक्सरसाइज में आप लोगों ने मैक्स टू मैक्स कितने वेट के जो डंबल्स हैं उसको उठाया है। वैसे मेरा रिकॉर्ड इसमें लास्ट है 20 केजीज।
इसके बाद नेक्स्ट अपडेट आती है दोस्तों Samson Dauda की वाइफ की साइड से। एंड अगेन Samson Dauda ने ऑफिशियली हमको बताया है कि वो करंटली मिस्टर ओलंपिया 2024 की जो अपनी प्रेप है, एंटायर बॉडी बिल्डिंग जो प्रेप है 2024 ओलंपिया के लिए, उसको अपनी वाइफ के अंडर में कर रहे हैं। एंड इसी के साथ सैमसन ने अपनी एक रिसेंट इंस्टाग्राम पोस्ट के अंदर हमें बताया कि अगर वो ओलंपिया टाइटल को विन कर लेते हैं तो उनकी वाइफ एक बहुत बड़ी हिस्ट्री क्रिएट कर देंगी, क्योंकि वो पहली ऐसी एक वुमेंस बॉडी बिल्डिंग कोच होंगी जिनके अंडर किसी भी एक बॉडी बिल्डर ने मिस्टर ओलंपिया का टाइटल विन किया हो। हालांकि अभी दोस्तों ये सुनने में अच्छा लग रहा होगा और कहने में भी काफ़ी ज़्यादा आसान है, बट मैं आपको बता दूं फिलहाल हादी एंड डेरेक के होते हुए ये सारी चीज़ें पॉसिबल होना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग Samson Dauda के बारे में भी बात कर लेते हैं, जो कि अपने रिसेंट अपडेट के अंदर स्पेशली ऑन हैमस्ट्रिंग काफ़ी अच्छी स्ट्राइशंस को शो करते हैं। और एक कंपैरिजन भी दोस्तों इन्होंने खुद अपनी साइड से हमें अवेलेबल कराया, जिसमें कि जिसमें कि पहली वाली वीडियो है 2024 आर्नोल्ड क्लासिक से 10 डेज आउट की और सेकंड वाली वीडियो है मिस्टर ओलंपिया 2024 से करंटली 9 वीक्स आउट की। तो करंटली सेकंड वाली वीडियो के अंदर ये देखा जा सकता है दोस्तों कि करंटली Samson Dauda ने अपनी जो ओवरऑल बैक है उसके ऊपर काफ़ी कमाल की इंप्रूवमेंट्स की हैं, specially improve lats muscles and एक ओवरऑल अच्छी कंडीशनिंग ये इस अपडेट के अंदर शो कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों एक और अपडेट Samson Dauda का बहुत ज़्यादा वायरल है, जिसमें कि ये अपने शोल्डर्स डेल्ट मसल्स का एक अपडेट शेयर करते हैं। तो वर्कआउट सेशन के अंदर दोस्तों ये देखा जा सकता है कि डेल्ट्स इनकी बहुत ज़्यादा इंप्रूव है, साइज़ पहले से ज़्यादा दिख रहा है और करंटली ये ओवरऑल काफ़ी अच्छी कंडीशन को भी शो करते हैं। और ओवरऑल मसल्स में एकदम थ्री डी डेंस लुक दिखाई दे रहा है, काफ़ी अच्छा फ्रेम है, मसल्स भी एकदम थ्री डी शार्प लुक में है। और अभी तो दोस्तों कॉन्टेस्ट के नज़दीक आते आते ये अपनी ओवरऑल कंडीशनिंग को इस अपडेट के कंपैरिजन में और कहीं ज़्यादा छीलेंगे। इसके बाद नेक्स्ट अपडेट आ रही है दोस्तों रेगन ग्राइम्स की साइड से, जो कि रिसेंटली अपना जो करंट अपडेट है ऑफ सीजन वाला वो हमारे साथ में शेयर करते हैं। दोस्तों करंटली इनका बॉडी वेट है 297 एल बी एस। हालांकि कुछ लोगों को दोस्तों ये अपडेट वेट वाइज काफ़ी अच्छा लगेगा, बट मैं आपको बता दूं ये ऑलरेडी रेगन ग्राइम्स ऑलरेडी 300 एल बी एस तक का बॉडी वेट गेन कर चुके हैं अपने लास्ट ऑफ सीजन में। तो अगेन इनको इस बॉडी वेट को हिट करना कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। बाकी दोस्तों इनकी तैयारियां 2025 ओलंपिया के लिए काफ़ी अच्छे से चल रही हैं और इसी के रिगार्डिंग जो इनका करंट अपडेट है वो भी आप लोग देख सकते हैं इस वाले फ़ोटो के अंदर। बाकी गाइस आप बताइए कि क्या आप लोग वाकई में रेगन ग्राइम्स को 2024 ओलंपिया में मिस करेंगे या फिर नहीं। इसके बारे में आपके जो भी ओपिनियंस हो आप लोग जल्दी से हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। इसके बाद नेक्स्ट अपडेट आ रही है दोस्तों rahul fitness की साइड से, जो कि करंटली अपना 8 टू 7 डेज आउट का जो करंट फिजिक अपडेट है टोक्यो प्रो शो के रिगार्डिंग वो हमारे साथ में शेयर कर देते हैं। दोस्तों आप लोग इस अपडेट के अंदर rahul fitness भाई की जो बॉडी है स्पेशली चेस्ट के ऊपर काफ़ी कमाल के फाइबर्स को नोटिस कर सकते हैं काफ़ी आसानी से, क्योंकि फाइबर्स एकदम क्योंकि फाइबर्स एकदम हार्ड लुक में और ओवरऑल फ्रेम एकदम डेंस दिखाई दे रहा है इनका। और अभी तो इनके पास में सात से आठ दिन और बचे हुए हैं जिसमें कि ये अपनी कंडीशनिंग को और कहीं ज़्यादा शार्प करेंगे। तो मैं भी दोस्तों ये अपडेट rahul fitness भाई का अच्छा है और मेरे अकॉर्डिंग ये टोक्यो प्रो शो में फर्स्ट कॉल आउट में तो काफ़ी आसानी से प्लेस कर जाएंगे। हालांकि पोजिंग में दोस्तों अगर ये शो के अंदर इंप्रूव होके आते हैं तो ये डेफिनेटली टॉप टू और टॉप थ्री की फाइट के लिए जा सकते हैं। बाकी आप लोग भी दोस्तों अपने ओपिनियंस इनके रिसेंट अपडेट के बारे में हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर तो इतना ही रखते हैं और ये वीडियो आपको वाकई में इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप लोग जल्दी से इस वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ आप लोग नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर प्रेस करें ताकि हमारी नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप सभी तक पहुंच सके। Like and share. Thanks for watching.